गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम बात करेंगे समस्थिति की। समस्थिति से तात्पर्य यह है कि समान स्थिति। पृथ्वी की हम बात करें तो पृथ्वी के ऊपर ऊँचे पर्वत, अनेकों पठार, समतल मैदान, निम्न सागरीय बेसिन इत्यादि बहुत सी भू आकृतियाँ जो हैं वो पृथ्वी के ऊपर स्थित हैं। यानी हम बात करें तो प्रथम, द्वितीय और तृतीय श्रेणी के जो उच्चावच जो हैं ये पृथ्वी के ऊपर अवस्थित हैं। अब चूँकि पृथ्वी घूर्णन कर रही है, अपनी जगह पर स्थिर नहीं है तो इन सभी प्रकार के उच्चावचों के मध्य संतुलन जो है वो कायम है, या हम कहें कि स्थिरता की दशा जो है वो पाई जाती है। तो ये सभी प्रकार की जो भू आकृतियाँ हैं, एक निश्चित नियम के द्वारा ही पृथ्वी के ऊपर संतुलित रह सकती हैं। तो इस बात को या ये जो संतुलन जो है, इस नियम को हम समस्थिति के नाम से जानते हैं। इसी प्रकार से हम बात करें तो धरातल पर अंतर्जात और बहिर्जात, यानी आंतरिक और बाह्य दोनों ही प्रकार के बल जो हैं वो कार्यरत हैं। आंतरिक बल जो है वो स्थल रूपों का निर्माण करते हैं और जो बहिर्जात या बाह्य जो बल हैं वो धरातल का निरंतर अपरदन करते हैं और इन अपरदित पदार्थ का वो सागरों में निक्षेपण करते हैं। तो इस प्रकार से दोनों बल जो हैं वो विरोधी हैं, यानी एक दूसरे के विपरीत दिशा में कार्यरत हैं, जिसके कारण धरातल पर सदैव हम कहें तो परिवर्तन आता है या हलचल मची रहती है। तथापि ये जो विषय है बहुत ही आश्चर्य का विषय है कि इतना अधिक पृथ्वी के भूभाग पर बलों के अंदर परिवर्तन होने के कारण साथ ही पृथ्वी जो है वो भी स्थिर नहीं है, उसके बावजूद भी समस्त आकृतियाँ जो है उनके मध्य संतुलन और स्थिरता की दशा जो है वो बनी रहती है। और ये जो संतुलन की दशा जो है इसको हम भू संतुलन या समस्थिति के नाम से जानते हैं। समस्थिति जो है ये शब्द सर्वप्रथम लेटिन भाषा के आइसोस्टेसियस शब्द से बना है, जिसका मतलब है समान स्थिति, यानी सभी भूभाग जो है वो समान स्थिति पर उसी जगह पर अपने अवस्थित हैं। तो आ, बात करें हम इसकी परिभाषा की तो परिभ्रमण करती हुई पृथ्वी के ऊपर ऊँचे क्षेत्र जैसे पर्वत हैं, पठार हैं तथा निम्न बेसिन यानी जो नीचे धसे हुए क्षेत्र हैं, उन सब के मध्य भौतिक और यांत्रिक स्थिरता स्थिरता की दशा जो है वो Isostasy या संतुलन कहलाती है। यानी पृथ्वी के ऊपर कुछ भूभाग अत्यधिक ऊँचे हैं, कुछ भूभाग जो हैं वो अत्यधिक गहरे या नीचे हैं।
और घूर्णन करती हुई पृथ्वी के ऊपर इन सभी के मध्य संतुलन कायम है। तो एक तरह से हम बात करें तो इन सभी के मध्य की संतुलन की दशा को हम समस्थिति के नाम से जानते हैं। इसके साथ ही अलग अलग विद्वानों ने इसे अपनी अलग अलग परिभाषाओं के द्वारा समझाने का प्रयास किया है। जैसे होम्स के मत में समस्थिति संतुलन की वह दशा है जो भूपटल के ऊपर विस्तृत विभिन्न ऊंचाई वाले विशाल पर्वतमालाओं, पठारों और मैदानों के मध्य पाई जाती है। होम्स के अनुसार जो ऊँचे उठे भूभाग हैं, इनके मध्य जो संतुलन है उसे हम समस्थिति के नाम से जानते हैं। और ये कहते हैं कि ये सभी बड़े पैमाने पर जितने भी हमारे भूभाग हैं, ये भू भूतल के या भूपटल के नीचे प्राय संतुलित अवस्था में पाए जाते हैं। इसी प्रकार से हम स्टीयर्स की बात करें तो इनके अनुसार पृथ्वी के धरातल पर जहाँ कहीं भी संतुलन विद्यमान है, समान धरातलीय क्षेत्रों के नीचे पदार्थ की मात्रा समान होगी। इनके अनुसार जहाँ भी हमारे भूभाग संतुलित हैं, जैसे पर्वत स्थित संतुलित है तो पर्वत के नीचे जो है उतने ही मात्रा में पदार्थ जो है वो मौजूद होगा। वैसे हम बात करें तो समस्थिति की संकल्पना जो है वो बायंसी या प्लवनशीलता के सिद्धांत पर आधारित है, जिसे आर्किमिडीज ने सर्वप्रथम प्रस्तुत किया था। प्लवनशीलता तरल माध्यम में किसी वस्तु के तैरने का वह गुण है जिसके द्वारा वह अपने द्रव्यमान के बराबर द्रव को द्रव के द्रव्यमान को हटाता है। जैसे पानी में जहाज़ तैरते हैं तो वो जैसे ही जहाज़ पानी में आएगा तो अपने कुल भार या द्रव्यमान के बराबर की जल राशि को वो हटाएगा, तभी वह तैर पाएगा। इसी प्रकार से किसी महाद्वीप का सागर तल से ऊँचा उठा हुआ भाग जो है वो बायंसी की या प्लवनशीलता के द्वारा ही सहारा प्राप्त करता है, यानी टिका हुआ रहता है। इसी तरह से हम पर्वत श्रेणियों की बात करें तो सबसे ऊँची पर्वत श्रेणी हमारी माउंट एवरेस्ट है, वो और उसके निकटवर्ती जो भी उच्च पर्वत शिखर हैं वो पृथ्वी के भीतर स्थित पदार्थों की यांत्रिक शक्ति के कारण नहीं टिके हुए होते, बल्कि ये महाद्वीप सतह के ऊपरी भाग के जो निचला भाग है उसके ऊपर इसलिए तैरते हैं क्योंकि स्थल का वह भाग अपने द्रव्यमान के बराबर की राशि को हटाकर जो निचला जो वीक जोन है जिसे हम दुर्बलता मंडल कहते हैं उसमें गहराई में प्रविष्ट होता है। यानी जितने भूभाग ऊपर की ओर उठे हुए हैं उनके उतने ही भूभाग जो है वो नीचे की ओर मौजूद हैं और वो सारे के सारे जो भूभाग हैं वो नीचे जो वीक जोन है उसके अंदर उतने ही मात्रा में उस वीक जोन के या दुर्बलता मंडल के पदार्थ को हटाकर प्रविष्ट हो जाते हैं। तो इस प्रकार से महाद्वीप के पर्वत जो हैं पर्वतों के जो ऊँचे भाग हैं, उनका पदार्थ उन्हें धरातल पर संतुलित करता है। ये बायंसी के अनुसार है। इसी तरह से निचले भागों की जड़ें जो हैं वो उथली होती हैं और जैसे जल में तैरते हुए जहाज़ की भांति जितने भी हमारे महाद्वीप हैं, वो समस्थितिक की संतुलन की स्थिति में होंगे। इसी प्रकार से हम बात करें तो धरातल के ऊपर स्थित ऊँचे पदार्थों को संतुलित रहने के लिए जो ऊपरी भाग है जिसे हम सियाल के नाम से जानते हैं तो सियाल, उनकी जो सियाल है वो उसकी जो जड़ें हैं, वो जो निचला भाग है उसका सीमा सीमा में प्रविष्ट होंगी। यानी ऊपरी जो भाग है उसका सियाल का ऊपरी भाग जो है वो निचले भाग में भी उतना ही भाग जो है उसका गहराई के अंदर वो मौजूद होगा। और इसके लिए समस्थिति लाने के लिए जितना भाग ऊपर तैरता है सियाल का सीमा के, उतना ही भाग जो है वो नीचे की ओर सीमा के भूभाग को हटाकर उसके अंदर मौजूद रहता है। इसी प्रकार से अधिक सघन भूपटलीय पदार्थ जो हैं वो कम सघन भूपटलीय पदार्थ की अपेक्षाकृत अधिक गहराई तक मेंटल में डूबेंगे। यानी ज़्यादा मोटाई वाला जो भूपटल है वो समान घनत्व वाले भूपटल की अपेक्षा अधिक गहराई के अंदर वो प्रवेश करेगा। इसी प्रकार से हम बात करें समस्थिति सिद्धांत की तो ये पृथ्वी के अंदर एक ऐसे तल को बताता है जिसके ऊपर शैलों जिसके ऊपर शैलों के आधार पर विभिन्न भागों में मिलने वाले पदार्थों के घनत्व में अंतर मिलता है। यानी इसके ऊपर जितने भी पदार्थ हैं, इनकी डेंसिटी जो है वो अलग होगी, या हम कहें डिफरेंट होगी या डिफर होगी, लेकिन उसके नीचे जो है वो उसके अंदर घनत्व में अंतर नहीं पाया जाता। इसके साथ ही हम बात करें तो ऊपर ऊँचे उठे भागों का घनत्व कम होगा और जो नीचे धंसे भाग हैं या अवतलित भाग जो है उनका घनत्व अधिक होगा। लेकिन इन सब का जो भार है वो एक रेखा के सहारे जो है वो समान होता है, जिसे हम समदाब तल या क्षतिपूर्ति तल या समतोल तल कहते हैं। ये जो समतोल रेखा है या लाइन ऑफ कंपनसेशन है या लेवल ऑफ यूनिफॉर्म प्रेशर भी कहते हैं इसे, या आइसोस्टेटिक लेवल कहते हैं, तो इसके सहारे जितने भी हमारे ऊपर के भाग जो हैं इनका भार जो है वो समान होगा, जिसके कारण इसको समतोल तल के नाम से जाना जाता है। अब हम बात करते हैं इस सिद्धांत के विकास की। तो Isostasy शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जो है वो डटन द्वारा किया गया था, 1889 में किया था, और इस सिद्धांत का विश्लेषण जो है वो प्राट नामक विद्वान द्वारा किया गया।
फ्रांसीसी विद्वान जो पीरे बाफर थे, उन्होंने दक्षिणी अमेरिका में एंडीज पर्वतों में भूगणितीय सर्वेक्षण का कार्य किया और उन्होंने वहाँ पर गुरुत्व संबंधी संबंधी विसंगतियाँ जो है उनको नज़र आई और उन्होंने ये सिद्धांत प्रतिपादित किया कि एंडीज का जो गुरुत्वाकर्षण खिंचाव उतना नहीं था जितना होना चाहिए था। इसी प्रकार से बोस्कोविच नामक फ्रांसीसी विद्वान ने प्राट से पूर्व ये विचार प्रकट किया कि पृथ्वी के जो आंतरिक भाग है, उसमें तापमान द्वारा पृथ्वी के नीचे की शैलों का विस्तरण या एक्सपेंशन होने के कारण उनका घनत्व कम हो जाता है और इनकी क्षतिपूर्ति जो है वो पर्वतों की ऊंचाई द्वारा होती है। इसी प्रकार से जो ब्रिटिश खगोलवेत्ता सर जॉन हर्शल हैं, उन्होंने प्रतिपादित किया कि क्रस्ट का भारी क्षेत्र जो है वो आंतरिक की प्लास्टिसिटी के कारण उसमें नीचे घुस जाता है। यानी क्रस्ट के जो ऊपरी भाग है वो प्रेशर के कारण और नीचे जो है भूभाग है वो मोल्टन फ़ेज़ में होने के कारण उसके अंदर धंस जाता है। इसी तरह से पेटिट ने कहा कि जो टुलूज से क्षेत्र है उसमें भूगणितीय सर्वेक्षण के दौरान जो पिरेनीज के मास के अंदर जो कमी आई उसको उन्होंने समझाने का प्रयास किया। इसी प्रकार से भारत के अंदर हम बात करें तो 1859 में भारत में हिमालय की तलहटी के अंदर गंगा सिंधु के मैदान में त्रिकोणमिति सर्व सॉरी त्रिकोणमितिक सर्वेक्षण के दौरान समस्थिति की संकल्पना पर कुछ विचार प्रकट किए गए। और यहाँ जो सर्वेक्षण किया जा रहा था वो सर जॉर्ज एवरेस्ट के निर्देशन में 1859 में किया गया था। और इस समय इन्हें कुछ गुरुत्वाकर्षण संबंधी विसंगतियाँ जो है उनका पता लगा। इसी प्रकार से 1869 में प्रॉट ने गंगा सिंधु के मैदान में अक्षांशों के निर्धारण हेतु जियोडिक या जियोडेटिक या भूगणितीय सर्वेक्षण किया। तो इस समय इनको भूसंगतियाँ जो है वो प्राप्त हुई और उसके आधार पर इन्होंने समस्थिति को समझाने का प्रयास किया। भारत के अंदर, भारत के जो मध्य अक्षांश है उस पर दो स्थान है, कल्याण और कल्याणपुर। इन दोनों स्थानों का त्रिभुजीकरण और खगोलीय विधियों द्वारा मापन किया गया और जब परिणाम देखा तो उन्होंने देखा कि जो त्रिभुजीकरण विधि है उसमें मापन का परिणाम आया पाँच डिग्री तेईस मिनट बयालीस पॉइंट दो नौ चार और इसी तरह से खगोलीय विधि द्वारा जो आया पाँच डिग्री तेईस मिनट सैंतीस पॉइंट ज़ीरो पॉइंट पाँच आठ। तो दोनों विधियों के परिणाम में रिज़ल्ट में अंतर जो है वो आया लगभग पाँच पॉइंट दो तीन छः सेकंड।
इस अंतर को देखकर प्राट को काफ़ी आश्चर्य हुआ और क्योंकि ये जो स्थान था कल्याण, वो हिमालय से लगभग छियानवे किलोमीटर दूरी पर था। इनके अनुसार ये डिफरेंस जो है वो अधिक आना चाहिए था, यानी लगभग ये अंतर पंद्रह पॉइंट आठ आठ पाँच सेकंड आना चाहिए था गणना के हिसाब से, जबकि ये अंतर काफ़ी कम आया। तो इसका कारण, इस अंतर के कम होने का कारण इन्होंने हिमालय का कम आकर्षण माना और इनके अनुसार हिमालय का पास होना या निकटता जो है वो जो प्लम्बोब या साहुल रेखा जो था या उस साहुल के आकर्षण के कारण थी। किसी स्थान पर अक्षांश का खगोलीय निर्धारण जो किया जाता है वो स्वतंत्र रूप से लटकते हुए साहुल की दिशा के अनुसार किया जाता है। तो किसी स्थान की आकर्षण की दिशा को साहुल द्वारा प्रदर्शित करते हैं। तो पृथ्वी के गोलाभ होने के कारण साहुल रेखा सागर तल पर शुद्ध रू शुद्ध लंबवत ना होकर कुछ थोड़ी सी डिफ्लेक्ट हो जाती है। लेकिन यहाँ जो अंतर था उसका कारण इन्होंने ये माना कि हिमालय जो है वो साहुल को कम मात्रा में आकर्षित कर, कर रहा है, अर्थात हिमालय को साहुल को अधिक आकर्षण या गुरुत्वाकर्षण बल से आकर्षित करना चाहिए था। तो प्राट ने ये बत, ये समझाने का प्रयास किया कि हिमालय सी का हिमालय सियाल से बना हुआ और सियाल जो है उसका घनत्व कम होता है, ऊपरी परत है, हल्की है, तो उसका घनत्व लगभग 2.75 से आ, कम है, इसलिए साहुल पर कम आकर्षण बल लगा। यदि हिमालय सीमा परत का बना हुआ होता तो उसका घनत्व अधिक होता, जिसके कारण साहुल पर अधिक आकर्षण बल लगता। लेकिन चूंकि ये हल्के पदार्थ से बना हुआ इसलिए उसका ग्रेविटेशनल फोर्स या गुरुत्वाकर्षण बल भी कम हुआ और इसके साथ जिसके कारण साहुल के ऊपर ये कम आकर्षण बल लगा और ये अंतर जो है वो अधिक ना आकर या जितना आना चाहिए था उतना नहीं आया, जबकि कम आया। इसी प्रकार से जो एरी हैं उन्होंने भी इस चीज़ को देखकर या इस डिफरेंस को देखकर ये बताने समझ समझाने का प्रयास किया कि उनके अनुसार हिमालय अधिक ऊंचाई का है और ये अधिक ऊंचाई के कारण हल्का इसका घनत्व कम है, तो कम घनत्व की जो सियाल परत है वो बहुत अधिक गहराई तक धंसी हुई है। जैसे हम देखें तो आइसबर्ग जो होता है या बर्फ़ की चट्टानें जो होती हैं उनका एक हिस्सा पानी के बाहर होता है, नौ हिस्से पानी के अंदर होते हैं। तो इसी प्रकार से हिमालय का एक हिस्सा ऊपर है और अधिकांश भाग जो है वो नीचे सीमा परत के अंदर धंसा हुआ है। तो एरी के अनुसार हिमालय का कम भाग ऊपर है और अधिकांश भाग नीचे है तो इसलिए कम भाग ऊपर होने के कारण साहुल के ऊपर कम आकर्षण शक्ति लगी और जिसके कारण उन्होंने साहुल को कम मात्रा में आकर्षित किया। तो इस प्रकार से इन विद्वानों ने समस्थिति जो है इसको अपने अपने रूप में परिभाषित और समझाने का प्रयास किया। तो ये तो था हमारा आज समस्थिति की परिभाषा और इस सिद्धांत का विकास। अगले व्याख्यान में हम प्राट और एरी के जो विचार हैं या उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स के द्वारा अपने विचारों को या समस्थिति को समझाने का प्रयास किया, उनका अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।